नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका trading setup में। आज मैं दो स्टॉक को लेके आया हूं जिसमें बहुत ही बढ़िया ट्रेडिंग सिनेरियो बना हुआ है, जिसमें आप trade करके बढ़िया मुनाफा बना सकते हैं। मैं लेवल्स भी बताऊंगा आपको trade कहां पे करना चाहिए। उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी बताता हूं। जब मैंने ट्रेडिंग स्टार्ट की थी उस टाइम पे मुझे stock market से रिलेटेड बहुत बढ़िया नॉलेज नहीं था। तो मैं जब भी कोई लर्निंग वीडियोस देखता था, कोई पैटर्न के बारे में कोई बताए, तो मैं आधा ही वीडियो देख के बंद कर देता था। एक ईगो आ जाती थी अंदर कि अरे यार ये चीज़ तो मैं जानता हूँ, ये पैटर्न तो मैं जानता हूँ, इसमें ये बंदा अलग क्या बता रहा है। उस ईगो के कारण मैं उस वीडियो को पूरा नहीं देखता था और उसका रिज़ल्ट ये होता था कि जो एक्चुअल साइकोलॉजी होती है उस पैटर्न के पीछे एक बड़े ट्रेडर की, वो समझ में नहीं आती थी। और मेरे दोस्त, एक चीज़ दिमाग में बैठा लो, अगर आप एक्चुअल साइकोलॉजी को नहीं समझ पाओगे तो आप अपने आप को एज अ कंप्लीट ट्रेडर नहीं डेवलप कर सकते हो। बहुत ज़्यादा परेशानी आने वाली है आपको as a complete trader develop करने में। तो ये स्टोरी बताने का सिर्फ एक सिंपल सा फंडा है कि अगर आपके भीतर अभी ये ईगो आ रही है कि मैं हर चीज़ जानता हूँ, ये तो मैं जानता हूँ, तो आपको अभी सीखने की ज़रूरत है। आप हर वीडियोस को देखिए, सीखने के पर्पज़ से देखिए कि अगला आदमी जो बता रहा है वो अपने एक्सपीरियंस को शेयर कर रहा है, वो एक्चुअली बताना क्या चाहता है। और इस ईगो पे आपको सबसे पहले काम करने की ज़रूरत है। अगर इस पे आप काम नहीं करेंगे तो फिर बड़ी समस्या होने वाली है आपको as a complete trader and profitable trader बनने में। तो दोस्तों आइए अब बात करते हैं stocks की। सबसे पहले स्टॉक का नाम है NTPC। Daily time frame chart आपके स्क्रीन पर लग चुका है और हम सबसे पहले ड्रॉ करेंगे एक सपोर्ट जो कि यहाँ से होगा ऐसे। एंड सपोर्ट ड्रॉ करने के बाद हम एक ड्रॉ करेंगे रेजिस्टेंस लाइन जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये एक बहुत ही अच्छे रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक किया है। ओके, दिस ये रेजिस्टेंस लाइन मैंने इसलिए ड्रॉ किया है थोड़ा सा नीचे क्योंकि मैं होम स्टडी कर चुका हूँ इसके पीछे। मैं दिखाता हूँ क्यों। लाइन चार्ट लगाता हूँ, देखिए लाइन चार्ट लगाएंगे तो यहाँ पे ये हाई बहुत ही इम्पोर्टेंट लेवल, आफ्टर that यहाँ पे भी इसको रिस्पेक्ट किया, यहाँ पे भी सेलिंग आई, तो इस वजह से मैं जो है 99 पे लगाया हूँ क्योंकि मैं अपना होमवर्क किया हुआ था इस पे। लाइन चार्ट का स्पेसिफिकेशन ये होता है कि वो क्लोजिंग को बताता है। अब फिर से लगाते हैं कैंडल स्टिक चार्ट। देखिए बहुत ही बढ़िया पैटर्न बनाया हुआ है।
यहाँ पे ये एक sideways market W pattern type का बना के ब्रेक किया है, फिर ऐसे प्राइस एक्शन बना के ये एक अप मूवमेंट दे सकता है। आप इसको इस तरीके से trade कर सकते हैं। और आप इसका मंथली चार्ट एक बार लगाएंगे, मैं मंथली चार्ट लगा के दिखाता हूँ आपको, तो ये देखिए एकदम बढ़िया डब्लू पैटर्न लग रहा है। वीकली लगाता हूँ मैं, वीकली ज़्यादा परफेक्ट लगेगा देख के आपको। देखिए ये हटा देता हूँ मैं। जब आप एक बार वीकली चार्ट लगाएंगे तो देखिए ये एक डब्लू काइंड ऑफ पैटर्न बनाया हुआ है। ये भी एक कंफर्मेशन है कि ये डब्लू काइंड ऑफ पैटर्न बनाया, ये ब्रेक किया और ये है आपकी नेकलाइन। तो बहुत ही बढ़िया सिनेरियो बना हुआ है इसमें trade करने के लिए। लेकिन मैं एक लेवल दे रहा हूँ कि आप इसको निन्यानवे रुपये से सौ रुपये के बीच में ख़रीदिए, निन्यानवे रुपये से सौ रुपये के बीच में ख़रीदिए। अभी ये एक सौ तीन रुपया अस्सी पैसा चल रहा है, अभी थोड़ा सा और नीचे ख़रीदने की कोशिश करिए। इस लाइन के आसपास ख़रीदेंगे, यहाँ से एक रिवर्सल मिलेगा, इसको आप trade कर सकते हैं। बड़ा टारगेट भी इसमें एक सौ पंद्रह रुपये तक भी आप रख सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार के ट्रेडर हैं। आइए अब बात करते हैं अपने दूसरे स्टॉक की। दूसरे स्टॉक का नाम है सेंचुरी टेक्सटाइल एंड उसका भी चार्ट आपके स्क्रीन के सामने लग चुका है और हर चीज़ पहले से ही ड्रॉ है, कुछ भी ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है। ये आपका रहा रेजिस्टेंस, ये रहा सपोर्ट एंड एक बढ़िया रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद, एक हेल्दी ब्रेकआउट देने के बाद ये अभी ऐसे रिट्रेस हो रहा है एंड ये ऐसे एक अप मोमेंटम दे सकता है। प्राइस एक्शन बना के आप इसको trade कर सकते हैं। और एक इंपॉर्टेंट लेवल है इसमें, मैं आपको दिखा रहा हूँ साढ़े तीन सौ का। ये देखिए एक लाइन वहाँ पे मैंने ड्रॉ करके रखी है। कोशिश करिए कि साढ़े तीन सौ पे निकल जाइए। अगर आपको और बड़ा टारगेट रखना है और रिस्क कैपेसिटी है आप बियर कर सकते हैं या पेशेंस है आपके भीतर वेट करने का, तो फिर आप वेट कर सकते हो और बड़े टारगेट के लिए। लेकिन मैं, मैं ये बोलूँगा कि जो रेजिस्टेंस है वो ठीक ठाक रेजिस्टेंस है, वहाँ पे थोड़ा टाइम और स्पेंड कर सकता है तो साढ़े तीन सौ पे निकल जाइए, नहीं तो आप वेट भी कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।